कलेक्टिव स्पिरिट में हम खेलते हैं।
चलिए बाकी की बात हम अंदर बैठ के करेंगे। तो जगत प्रकाश नड्डा से हमारी ये बातचीत जारी रहेगी। नड्डा जी, मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि आपकी रैलीज को मैंने देखा, आपके भाषणों को मैंने सुना, आप लगातार बिहार के चुनाव प्रचार में महागठबंधन पर निशाना साध रहे हैं। आप कह रहे हैं कि ये अपवित्र रिश्ता है, ये अस्वाभाविक गठबंधन है, क्यों?
देखिए, जब मैं ये कहता हूँ कि यह, ये अस्वाभाविक रिश्ता है, वो इसलिए कि जिस तरीके का गठबंधन है उस गठबंधन में कोई भी चीज़ सिवाय इसके कि सत्ता पाने की लोलुपता है, सत्ता पाने की इच्छा है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है।
जी,
देखिए, अगर मैं आरजेडी की बात करूं तो उनका कैरेक्टर अराजकता का रहा है, उनका पास्ट अराजकता का रहा है, और वह कोई बिहार में ऑर्डर लाएंगे, law and order situation improve करेंगे, ऐसा कदापि नहीं है।
जी।
अगर मैं बात करूं माले की, मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट की, तो उनका भी जो एटीट्यूड रहा है वह समाज में विध्वंस का रहा है और वह विचारधारा से भी विध्वंस का रहा है। वह भी कोई बिहार को आगे ले जाने की बात करेंगे ऐसा नहीं है। जहाँ तक कांग्रेस का सवाल है, इनको तो येन केन प्रकारेण सत्ता में आने की इच्छा है और आज दिक्कत ये हो गई है कि यह मोदी जी का विरोध करते करते ये देश का विरोध करने लगे हैं। सारा देश कोरोना में मोदी जी का ता, की तारीफ कर रहा है, सारे देश, दुनिया तारीफ कर रही है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कह दिया, यूएन के सेक्रेटरी जनरल ने कह दिया कि बहुत अच्छा मैनेजमेंट हुआ है, और देश को, देश को तो दिशा दी ही है, दुनिया को भी दिशा दी है प्रधानमंत्री जी के कोविड मैनेजमेंट पे।
जी।
लेकिन राहुल गांधी पाकिस्तान की डफली बजा रहे हैं, शशि थरूर पाकिस्तान की डफली बजा रहे हैं, हमारे
कांग्रेस और आरजेडी कह रहे हैं कि देखिए भारतीय जनता पार्टी के पास विजन नहीं है कोई, जेडीयू के पास तो कोई विजन नहीं है और इसीलिए ये पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, ये आ, मुद्दों को डिरेल करने की बात कर रहे हैं। प्रधानमंत्री भी धारा 370 की बात कर रहे हैं, ये नहीं बता रहे कि 15 साल में उनके शासन ने क्या किया। आपने भी अपनी एक रैली में बोला कि ये पाकिस्तान की तारीफ करते हैं, आपने राहुल गांधी और शशि थरूर का जिक्र करते हुए कहा।
देखिए, दोनों इश्यूज कहता हूँ, मैं सब बातें करता हूँ। मैं अपने भाषण में 1,25,000 करोड़ रुपए बिहार का पैकेज जो 2015 में अनाउंस किया था, उसके मैं आंकड़े गिनाता हूं कि 1,25,000 करोड़ के ऊपर 40,000 करोड़ और दिया है।
जी,
तो हम, हम विकास के बारे में भी पूरी बात अच्छे से समझाते हैं, लेकिन बिहार भारत का राज्य है और बिहार के लोग राष्ट्रवादी तरीके से सारी चीज़ों को सोचते समझते रहे हैं।
तो आपकी नज़र
उनके लिए धारा 370 भी उतना ही महत्वपूर्ण है। उनके लिए राम जन्मभूमि भी उतना ही महत्वपूर्ण है, उनके लिए नेशनल एस्पिरेशंस भी उतना ही महत्वपूर्ण है, और उन्होंने इस पर हमारे को सपोर्ट किया है। इसलिए यह विषय भी उन तक पहुंचाना, इसकी डिलीवरी करना। कौन सा बिहार का बच्चा था जिसने नहीं कहा कि एक देश में दो निशान, दो विधान, दो संविधान नहीं चलेगा? और उनको ये क्यों नहीं बताना कि अब देश में एक विधान, एक प्रधान, एक संविधान हो गया है मोदी जी के नेतृत्व में। तो दिस इज़ एन इशू, और इस इशू को हम ये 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 बीजेपी का कोर इशू था। जनसंघ की स्थापना जब हुई थी तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने इस विषय को उठाया था, तो इसको हम क्यों नहीं बोलेंगे?
लेकिन 370 पे तो आपने पी चिदम्बरम ने जो ट्वीट करा वो आपने देखा ही है, उसकी उसका जिक्र प्रधानमंत्री ने भी अपनी रैली में किया। जो महबूबा मुफ्ती ने बोला कि तिरंगा मैं छूंगी नहीं जब तक 370 नहीं हटेगा, क्या आपको लगता नहीं है कि एक तरफ बिहार में चुनाव है जिस पे नौकरी और विकास की बात हो रही है, दूसरी तरफ ये सब मुद्दे भी हैं?
देखिए, इसमें बहुत गहराई से जाने की ज़रूरत है। कांग्रेस ये कांग्रेस इन विषयों को, और पी चिदम्बरम हो चाहे महबूबा मुफ्ती हो, ये इलेक्शन के टाइम ये इश्यूज क्यों उठाते हैं?
महबूबा मुफ्ती और चिदम्बरम पे आप क्या कहते हैं?
इनका उद्देश्य क्या है? इनका उद्देश्य वोट बैंक की राजनीति करना है। लेकिन भारत की जनता और भारत का समाज एकजुट है, और कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत एक है, और भारत के सोशल फैब्रिक को एक रखना यह हमारी जिम्मेवारी है।
शशि थरूर ने लाहौर फेस्टिवल में बोला कि भारत में मिनॉरिटीज, अकलियतों को तकलीफ हो रही है।
ये ये इनका ये इनका कैरेक्टर है। ये चुनाव से पहले यही तो करते हैं। इनको कोई इनके पास कोई इशू नहीं है, देश को आगे बढ़ाने के लिए कोई इशू नहीं है इनके पास। इन्होंने देश को बांट के ही इतने साल राज किया है।
वो कहते हैं कि हमारे पास जी
और मोदी जी ने भारत की राजनीति का चाल, चरित्र और संस्कृति बदल डाली है। अब रिपोर्ट कार्ड की संस्कृति हो गई है, विकास की संस्कृति हो गई है।
तो तेजस्वी यादव आप लोगों से आपकी रिपोर्ट कार्ड मांग रहे हैं, वो कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी रिपोर्ट कार्ड दे, प्रधानमंत्री रिपोर्ट कार्ड दे, JP Nadda रिपोर्ट कार्ड दे, अमित शाह रिपोर्ट कार्ड दे आकर कि 15 साल में क्या कुछ हुआ है।
ऐसा है, ऐसा है, you can bring horse near the water, you can't force him to drink. आप किसी की आंखें ठीक कर सकते हो, विजन नहीं दे सकते हो।
वो कह रहे हैं मैं 10 लाख नौकरियां दूंगा,
वो तो वो तो मैंने तो उनसे पूछ लिया कि 10 लाख नौकरी आप कैसे दोगे, और आपने 10 लाख से ज़्यादा तो आपके पिताजी ने पलायन करा दिया है बिहार से। इस पर आप माफ़ी क्यों नहीं मांगते बिहार की जनता से? आपको बिहार की जनता से माफ़ी मांगनी चाहिए। आज आप तैयार होकर के 10 लाख नौकरी की बात कर रहे हो, 10 लाख से ज़्यादा आपके समय में लोग पलायन करके गए हैं बिहार से। क्या जवाब है आपके पास? और आ, आपके पिताजी इसको यूएसपी समझते थे, और अगर वो गलत थे तो बेटा माफ़ी मांगे ना, क्यों नहीं माफ़ी मांगी अभी तक आप?
पर तेजस्वी को और आ,